Hello everyone, welcome to the channel Gyapanacademy. चलिए समझते हैं फिजिक्स का, जो कि आप लोगों का चैप्टर है विद्युत धारा Electric Current, इसका नेक्स्ट टॉपिक समझ लेते हैं। इसमें हम लोग समझेंगे कि विद्युत परिपथ यानी कि Electric Circuit किसे कहते हैं। अब ज़रा आप हमारी बात को ध्यान से सुनिए। अगर मैं एक बल्ब दूँ आप लोगों को, ये है बल्ब का सिंबल, इस बल्ब को आप लोगों को दूँ कि लीजिए आप लोग इसको जलाइए, तो आप लोग क्या करेंगे, सिंपल इसको, इसके ये दोनों तार निकले हुए हैं, इसको क्या करेंगे, एक बैटरी से जोड़ देंगे ऐसे, ठीक है। ये है बैटरी का सिंबल, ये बैटरी का positivecharge, पॉजिटिव टर्मिनल है, ये निगेटिव टर्मिनल है, ये प्लस वाला सिरा है, ये माइनस वाला सिरा है, ठीक है। और इसको एक कुंजी से जोड़ देंगे यानी कि प्लग से जोड़ देंगे और ऐसे इसको लाकर जोड़ देंगे, ठीक है। और जैसे ही आप लोग कुंजी को यानी कि प्लग को ऑन करेंगे, आप लोगों का बल्ब जल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों ने क्या किया, इस बल्ब को जलाने के लिए आप लोगों ने विद्युत धारा यानी कि Electric Current प्रवाहित की, और जिस रास्ते से, जिस पथ से आप लोगों ने ये विद्युत धारा प्रवाहित की, ये रास्ता पूरी तरीके से क्या है, बंद है, टोटली बंद है। अगर मान लीजिए यहाँ से टूट जाए तो क्या होगा, ये विद्युत धारा प्रवाहित होगा? नहीं प्रवाहित होगा, और ना ही आप लोगों का बल्ब जलेगा। अगर यहाँ से टूट जाता है तो आप लोगों का विद्युत धारा प्रवाहित ही नहीं होगा और ना आप लोगों का बल्ब जलेगा। तो ज़रूरी है कि विद्युत धारा प्रवाहित होने के लिए और इस बल्ब को जलने के लिए आप लोग जो रास्ता बनाए हैं विद्युत धारा को प्रवाहित करने के लिए, ये रास्ता क्या हो, टोटली बंद हो, सतत बंद हो। और इसी बंद पथ, इसी बंद रास्ते को हम लोग क्या बोलते हैं, विद्युत परिपथ यानी कि Electric Circuit. और ये कौन सी बड़ी बात है समझना, आप लोग तो इसको हमेशा घर पर करते ही होंगे, बनाते ही होंगे Electric Circuit, ठीक है। बस इसको मैं चित्र यानी कि आरेख में बना दी हूँ, सिंपल। तो विद्युत परिपथ, विद्युत धारा के सतत एवं बंद पथ को विद्युत परिपथ कहते हैं, यही है विद्युत परिपथ, ठीक है। विद्युत धारा यानी कि Electric Current को आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए हैं, विद्युत धारा क्या है, सही मात्रक क्या है, ये सारी चीज़ें इसके पहले वाले वीडियो में मैं समझा दी थी। अब एक चीज़ और बची है कि विद्युत धारा का जो मापने वाला यंत्र है वो क्या है, मतलब विद्युत धारा को कैसे मापा जाएगा। मान लीजिए इस हम इस परिपथ में हम लोगों को जानना है कि कितना एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, तो हम लोग क्या करेंगे, किस तरह मापेंगे। तो देखिए, विद्युत धारा का जो मापक यंत्र होता है ना, जिससे विद्युत धारा को, Electric Current को मापा जाता है, वो होता है एमीटर। क्या है, एमीटर, जिसको कैपिटल ए से सूचित किया जाता है। इसको आप लोग गूगल पर सर्च करेंगे कि इमेज ऑफ एमीटर तो आ जाएगा सिंपल, आप लोग देख लीजिएगा एमीटर को, ठीक है। इसी एमीटर से विद्युत धारा यानी कि Electric Current को मापा जाता है। और मान लीजिए इस परिपथ में अगर आप लोगों को विद्युत धारा का मान जानना है तो यहाँ पर क्या करेंगे, एमीटर को लगा देंगे ऐसे, ठीक है, ये है एमीटर का सिंबल। इस यंत्र में होता क्या है, एक सुई रहती है और उस पर, इस यंत्र पर लिखा रहता है एक एम्पियर, दो एम्पियर, तीन एम्पियर, चार एम्पियर, पाँच एम्पियर, इस तरह कर कर लिखा रहता है। और आप लोग विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे और वो जो सुई रहती है जितना एम्पियर पर जाकर रुक जाएगी, समझ जाइए कि उस परिपथ से उतना एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। मान लीजिए इस एमीटर में अगर दो एम्पियर पर सुई जाकर रुक गई तो समझिए दो एम्पियर की इस परिपथ में विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। ठीक है, तो इस तरह आप लोग एमीटर से विद्युत धारा यानी कि Electric Current को मापते हैं। एक और छोटी सी चीज़ रह गई है बताना आप लोगों को कि positivecharge जो होता है अपने जैसे positivecharge से, यानी कि दोनों एक ही जाति के हैं ना, या फिर कोई negativecharge है दूसरे negativecharge से क्या करते हैं, प्रतिकर्षण करते हैं, प्रतिकर्षण। ठीक है, यानी कि अगर कोई positivecharge है दूसरे positivecharge उसके पास आ जाता है तो ये एक दूसरे को पास आने ही नहीं देते हैं, विरोध करते हैं। ठीक है, एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, धक्का लगाते हैं, पास आने से विरोध करते हैं। या फिर कोई negativecharge दूसरे negativecharge से क्या होगा, अगर पास आएंगे तो क्या होगा, धक्का लगेगा यानी कि प्रतिकर्षण होगा। तो एक ही जाति के, देखिए प्लस प्लस दोनों एक ही जाति के हैं ना, एक ही जाति के जो आवेश होते हैं वो प्रतिकर्षित करते हैं, यानी कि दूर भगाते हैं, एक दूसरे के पास आने का विरोध करते हैं, उसे क्या कहते हैं, प्रतिकर्षण। अब देखिए कोई positivecharge है और कोई negativecharge है, या फिर कोई निगेटिव या फिर कोई पॉजिटिव, यहाँ पर प्लस अलग जाति का है, माइनस अलग जाति का है, तो अलग जाति के आवेश जैसे कि प्लस माइनस या फिर आप ले लीजिए माइनस प्लस, ये दोनों क्या करते हैं, आकर्षण करते हैं। ठीक है, अगर प्लस और माइनस है तो ये एक दूसरे को क्या करेंगे, आकर्षित करेंगे, यानी कि पास बुलाएंगे, पास खींचेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर होता है आकर्षण, चाहे वो प्लस माइनस हो या फिर माइनस प्लस हो। यहाँ पर क्या है, अलग अलग जाति के हैं इसीलिए क्या कर रहे हैं, आकर्षित कर रहे हैं। यहाँ पर एक ही जाति के इसलिए प्रतिकर्षित कर रहे हैं। तो इतना आप लोगों को याद रखना ज़रूरी है। ठीक है, तो लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। तो यहाँ तक समझ में आ गया। इस टॉपिक से रिलेटेड अगर कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।